नमस्कार, स्वागा थे आप सभी का चिक्षा सेडिकेस योटूब चैनल में दोस्तों हमने जो RRB NTPC और Group D के लिए टेसरीज स्टार्ट के हुई है उसके भाग 19 को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे तो चली वीडियो को सुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आज के हमारा जो भाग 19 है इसमें हमने कौन-कौन से important तीस प्रस्नों को समलित किया हुआ है तो चली वीडियो को सुरू कर लेते हैं पहला प्रस्न हमारा है, रोग जन को द्वारा संक्रमन का विरोध करने के लिए एक जीव की छमता को क्या कहते हैं सिंपल सी भासा में अगर मैं आपको बताऊ कि हमारे सरीर में रोगों से हमारी जो रच्छा कलता उस system को हम क्या कहते हैं यह सिंपली आप से पूछा जा रहा है तो जो हमारे सरीर की इम्म्यूनिटी होती है जो हमारे सरीर की प्रतिरच्छा सिस्टम होता है वह रोगों से हमारे सरीर की इम्म्यूनिटी पावर होती है वही रोगों से हमारे सरीर की इम्म्यूनिटी पावर होती है वही रोगों से हम जो प्रसिद्ध को फाएं हैं यह आपको मिलेंगी महरास्ट्रा राज में तो option जो इसका C है बिल्कुल सही है अगला प्रस्थ हमारा है गदर पार्टी की जो अस्थापना यह कब की गई थी तो गदर पार्टी की जो अस्थापना यह की गई थी एक नॉवंबर डेट थी एक नॉवंबर वर्ष 1913 की कहां पर की गई थी जगह आपके लिए इंपोर्टेंट है तो सैन फ्रांसिसको नामक जगह थी यहीं पर आप की गई थी जो है गदर पार्टी के अस्थापना किसके दरा तो सोहन सिंग भाखना के दरा जो है गदर पार्टी के अस्थापना के गई थी एक नॉवंबर 1913 को तो इसे आप दिया देखेगा जगह थी सैन फ्रांसिसको अगला प्रसमारा है मुस्लिम लिग क जो अस्थापना किसके दरा की गई थी तो आप याद रेखेगा जब मुस्लिम लिग की अस्थापना 1906 में की गई थी तो इन तीनों जो ब्यक्ति हैं आगा खा नवाब सली मुल्ला और मोहन सिल मुल्क इन तीनों ने मुस्लिम लिग की अस्थापना में महत्पूर्ण भूम का निवाई थी परंतु अगर हम वास्तविक संस्थापक की बात करें मतलब सबसे ज़्यादा जो योगदान दिया था इस लिग की अस्थापना मुँआ दिया था नवाप सली मुल्ला ने तो इसे आप द्यान देजेगा इसके साथ मुस्लिम लिख के अगर हम पहले अध्यच की बात करें तो मुस्लिम लिख के पहले अध्यच कौन बना था मुस्लिम लिख के पहले अध्यच तो आगा खा यानि ऑप्शन जो ए है आगा खा वाला ये आगा खा मुस्लिम लिख के पहले अध्यच बने थे और वास्तिविक संस्थापक एकर बात हम करें तो नवाब सलीमुल्ला जो थे ये मुस्लिम लिखे वास्तिविक संस्थापक माने जाते हैं तता 1906 में मुस्लिम लिखी अस्थापना की गई थी अगला प्रस्मारा है आपको बताना कि डेन्मार्क की राजधानी वलतमान में क्या है तो प्रिजन टाइम में डेन्मार्क की राजधानी क्या है तो कोप हेगन जो है यह डेन्मार्क की राजधानी है वहीं प्राग किस देश की राज़ानी तो चेक रिपब्ली कहने कि चेक गड़राज की जो राज़ानी है उसको हम प्राग कहते हैं और उटावा किस देश की राज़ानी है तो कैनेडा की राज़ानी को हम उटावा कहते हैं और व्यूनस आरेस किस देश की राज़ानी है तो और्जेंटीना की राज़ानी को हम कहते हैं व्यूनस आर्यस तो यह चारो राज़ानी आपके दिमाग में होनी चाहिए दूर संचार उपकरण इन में से कौन सा आपको बताना है कि दूर संचार उपकरण इसमें से कौन सा है काफी इंपॉर्टेंट प्रस्ण है तो जो दूर में फाइल्स को नुकसान होने से मतलब बचाता है उसको हम क्या कहते हैं तो विद्वेश्पुर सब्ट्वेयर को हटाने और रोकने के लिए इस्तमाल में लायाता है एंटी वाइरस यानि ऑप्षन जो इसका ए है बिल्कुल सही है एंटी वाइरस अगला इप्षन प्रसमारा है बेक्रेल निमलिखित में से किसको इकाई है तो रेडियो एक्टिविटी की यानि की रेडियो धर्मिता इसका राय टेंसर हो जाएगा तो फ्लेमिंग के बाय हाथ के निम के अनुसार जो अंगुठा होता है वह बल यानि की फोर्स का प्रतिनधित करता है तो राय टेंसर आपको जाएगा फोर्स यानि की बल का प्रतिनधित करता है अंगुठा फ्लेमिंग के बाय हाथ के निम के अनुसार अगला अप्रसमारा है lubricants जो होते हैं जो भारी machinery को 104 रूप से चड़ाने के लिए उप्योग में लाई जाते हैं आपको बताना है कि जो lubricants होते हैं वे किस के बने होते हैं किस प्रकार बनते हैं ये तो जो lubricants होते हैं ये petroleum के बने होते हैं तो right answer आपको जागा petroleum से अगला प्रसमारा है निमलिकित में से कौन सा जो तत्व है वह आवाद सार्णे के samoo 2 में मतलब samoo 2 में रखा गया मतलब samoo 2 से संबंदीत है तो आवद सारने के समूः 2 में नेमलिकित में से किसको रखा गया है तो इसमें से जो magnesium है उसको आवद सारने के समूः 2 में रखा गया है, तो right answer आपका हो जाएगा magnesium यानि option B इसका बिलकुल सही है अगला प्रसमारा है, lithium लिथियम और बेरिलियम के बीच इसमें से जो कौन सा तत्व है जिसमें उच्छ परमाडू त्रिज्जा होती है काफी important प्रस्थ है तो लिथियम और बेरिलियम के बीच जो लिथियम तत्व होता उसकी जो परमाडू त्रिज्जा होती है वो उच्छ होती है निकी high होती है त इसकी जो पर्माडु त्रिज्या वो सबसे उच्च होती है तो magnesium और calcium के बीच जो calcium तत्त होता है यानि option B हमारे बिल्कुल से calcium तत्त की जो पर्माडु त्रिज्या होती है वो सरवाधी केने की उच्च होती है अगला प्रस्मारा है निम्लिकित में से कौन सा योगीक आसू में नहीं पाई जाता है तो IGE जो यह ओगी होता है यह आसू में नहीं पाई जाता है तो राइट इंग से आपको जाएगा IGE अगला प्रस्मा रहा है निम्लिकित में से कौन बायो गैस का घटक नहीं है काफी इंपॉर्टेंट प्रस्म है तो दिये गए options में से बायो गैस का घटक कौन सा नहीं है तो nitrogen oxide जो है यह बायो गैस का घटक नहीं है इसमें से बाकी तीनों options जो है carbon dioxide, methane और hydrogen यह से भी जो हैं बायो गैस के मुख्य घटक हैं अगला इंपॉर्टेंट प्रस्मा रहा है एक स्वस्त मनुस्य का जो हिर्दय होता है एक मिनिट में कितनी बाद धड़कता है काफी important प्रस्म ने भी है तो एक स्वस्त मनुस्य का जो हिर्दय होता है यह एक मिनिट में कितनी बाद धड़कता है तो 72 बार 72 बार प्रती मिनिट यहाँ पे option D होगा तो 72 बार धरगता है प्रती मीनट जो है एक सौस्त मनुस्य का हिरदय तो राइट एंसर आपको जागा 72 अगला प्रसमारा है हाली में किस देश के द्वारा पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगटन जिसको ओपेक के नाम से जानते हैं उसको छोड़ दिया गया था तो दिये के options में से किस देश ने ओपेक को छोड़ दिया था तो कतर इसका राइट एंसर रोजा कतर के दर जो है ओपेक को छोड़ दिया गया था अगला प्रस हमारा है भारत की जो पहली ई लोक अदालत है उसकी सुरुवात की सराज जिम्म की गई गाफी important प्रस्थन है और यह 100% आपके एकजाम में पूछा जाएगा तो भारत की जो पहली ई लोक अदालत है इसकी सुरुवात की गई थी राजीव गांदी किसान कल्यान योजना जो अधिया चतिस गड़ में चलाए जा रही है इसके बाद जो इस पंदन कैमपेण है यह भी चतिस गड़ में चलाए जा रहा है इसके अलावा चतिस गड़ की एक महत्रपुन योजना है गोधन न्याय योजना इस योजना का नाम राज्य से है तो हर्याना इसका राइट एंसर हो जाएगा option A यह जो योजना है यह हर्याना राज्य की योजना है इसके साथ ही जो हर्याना है कि गवर्मेंट उसके तरह help me नामक mobile application भी launch किया गया तो help me नामक mobile application आप इसे याद रिखियेगा तता जो sub tropical fruit expo हुआ था आप ध्यान दिजेगा sub tropical fruit expo जो हुआ था 2020 का यह भी हर्याना में ही आयोजित किया गया था इसके बाद हर्याना में एक योजना चल लेए मेरा पानी मेरी बिरासत इसे भी आप ध्यान दिजेगा मेरा पानी और मेरी बिरासत जो योजना है यह भी हर्याना में चल लेए इसके अलावा हर्याना में एक योजना चल लेए यह सची वाले पोर्टल कौन सा पोर्टल तो यह सची वाले जो पोर्टल है यह भी हर्याना में लॉंच किया गया तो इतनी सारी चीज़े आपको याद खनी है अगला प्रस हमारा है हाली में किस राज की सरकार ने अपने राज में अस्थानी लोगों के लिए जो है राज की 75% नोकरियां है उनको अरक्षित कर दिया मतलब हर्याना की जो 75% नोकरियां होंगे जो 50 जार रुपय से कम होंगी आप दान देज़ेगा हर्याना की जो 75% नोकरिया होंगी जो 50,000 रुपे से कव होंगी वो हर्याना की अस्थानी लोगों को ही दे जाएंगी अगला प्रसमारा है वर्ल डेरी समिट 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा तो वर्ल डेरी समिट 2022 का आयोजन किया जाएगा भारत में बारत में 2022 में G20S का समिलन जया जाएगा और 2022 में हम अपनी अजादी की 75 वर्स गांट भी मनायेंगे ते भी आपको पता होना चाहिए आपको बताना है कि बलराम जो योजना है या किस राज की फेमस योजना है तो बलराम योजना किस राज की फेमस योजना है तो यह ओडिशा राज की फेमस योजना है तो राइट एंसर आपको जाएगा बलराम योजना जो है और यहाणा मतलब ओडिशा की फेमस योजना है तता ओडिशा में ही 2013 का जो हौकी का वर्ल्ड कप होगा ध्यान देजेगा हौकी का जो वर्ल्ड कप होगा तो जा 23 का यह ओडिशा में ही खेला जाएगा तो आप इसे ध्यान देजेगा काफी important प्रस्न है अगला important प्रस्न हमारा है सोहराई और कोबर आर्ट्स यह जो famous आर्ट्स इनको मैं आपको बता तो इनको GI टेग हाली में दिया गिसी काले से न्यूज में है तो आपको बताना कि सोहराई और कोबर आर्ट्स जो है इनका संबंद किस राज्य से है तो हाली में सोहराई और कोबर आर्ट्स को जियाई टेक दिया गया है तता इनका संबंध ज्चंड राज़ से तो राटेंस राकवाँ ज्चंड अगला प्रसमारा है निम्ण में से किस देश की सीमा कैस्पीयन सागर से लगती है तो कैस्पियंस आगर की जो सीमा टोटल पांच देशों से लगती है तुर्कमेनिस्तान, अजर्बैजान, रूस, इरान और कजाकेस्तान यानि राइट हैंस राखवा जागा इन में से सभी अगला प्रस्मारा है इसरो के वलतमान में जो प्रमूख हैं वह कौन है तो इसरो के वलतमान में प्रमूख हैं के सीवन तो आप इसे ध्यान देजेगा तता डियाडियो के प्रमूख वलतमान में कौन है तो जी सतिस रडडी जो है वलतमान में डियाडियो के प्रमूख है हमारे जो सेकेटी एडवाइजर नेशनल सेकेटी एडवाइजर हो है अजी डोभाल है और नरंदर मोधी हमारे वलतमान में प्राइम मिनिस्टर है इसके साथ यहां वे बात इसरो की है तो इसरो का हैट क्वाटर आपको मिलेगा बैंगलूरू में का बैंगलूरू में आपको डेविट माल पास इसका राय टेंसर हो जाएगा option A वर्ल्ड बैंक का हैट को आपको मिलेगा वासिंग अटन DC में अगला प्रस्मारा है हाली में भारत का जो सबसे लंबा सिंगल लेन स्टील केबल सस्पेंशन ब्रीज है या किस राज जी में दिवस कब मना जाता है तो जो भारती थल से न दिवस है या मना जाता है 15 जनौरी के दिन तो राय टेंसर आपको जाएगा 15 जनौरी के दिन जो है प्रतिवर्स भारती थल से न दिवस मनाया जाता है अगला इंप्रस्मारा है निम्न में से किस प्रसीद भ्यक्ति को सिमान्द गांधी के नाम से जाना जाता है तो किस भ्यक्ति को सिमान्द गांधी के नाम से हम जानते हैं तो खान अब्दुल गफार खान इसका राटेंसर हो जाएगा मदन मौन मालवी जो को मामाना के नाम से जानते हैं और बाल गंगादा दिलों को लोकमानी के नाम से जानते हैं तो ये भी आपको पता होना चीए आज का लाश्ट प्रस्ट नमारा है कौन सा राज ये अपना स्थापना दिवस 22 मार्च के दिन मनाता है तो कौन सा राज अपनास्थापना दिवस वा 22 मार्च के दिन मनाता है? और जो सिक्कीम है, सिक्कीम अपनास्थापना दिवस 16 माई के दिन मनाता है और तिलंगाना अपना अस्थापना दिवस जो है 2 जून के दिन मनाता है ते चारो रजो के जो अस्थापना दिवस है आपके दिमाग में होने चाहिए तो दोस्तों आप हमने जो पार्ट 19 था उसको हमने पुरी बिस्तार में कवर कर लिया है जल्दी मिलेंगे पार्ट जो हमारा अगला होगा उसमें तब तक के लिए थैंक्यू, थैंक्स पर वाचिंग, थैंक्यू तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि आपको देखे बहुत ही बेतर आफर है आपको 20% तक का ओफ मिलता है उसका यूज़ करेंगे तो आपको 20% तक का ओफ मिल जाएगा को ध्यान रखे, विम्री से अदिलेट 14 यूज़ करना है जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और वीडियो अगर आपको अच्छे लगए तो इसे जादा जादा लाइक करेगा जाँ है